हेलो फ्रेंड्स, मैं सचिन स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल MDK education पर। तो फ्रेंड्स, ये रहा आपके सामने 25 फरवरी का Navy MR का रिव्यू। सभी शिफ्ट का मिला के रिव्यू है। मैं सारी शिफ्ट का एक साथ रिव्यू लाता हूं क्योंकि थोड़ा छोटा छोटा रिव्यू बनाना मुझे इतना अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि एक वीडियो में अगर आपको बहुत सारे क्वेश्चन दे दूँ तो ये ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा मेरे अकॉर्डिंग। इससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है वीडियो को शुरू करने से पहले कि जो सामने आपको ये नंबर दिख रहा है ना, आप इस पर अपने क्वेश्चन जरूर शेयर कर दिया करो, चाहे जो आपका Navy एसआर का एग्जाम हो या फिर double A, navy S R double A या फिर Navy MR, जो भी आपका एग्जाम हो ना, इस पर आप क्वेश्चन शेयर कर देना ताकि ऐसे ही मैं आपके लिए रिव्यू प्रोवाइड करा पाऊँ। और यार वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगती है, इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर किया करो, जिससे कि आपको नेक्स्ट आने वाली वीडियो और भी अच्छी मिल सके। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन हम देखते हैं। एक क्वेश्चन सबसे पहला ये पूछा गया था कि international women day, international women day कब मनाया जाता है? तो इंटरनेशनल वुमेन डे आपको पता है 8 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि दक्षिणी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है 22 दिसंबर, और उत्तरी गोलार्ध में कौन सा होता है? 21 जून उत्तरी गोलार्ध में होता है, 22 दिसंबर दक्षिणी गोलार्ध में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था रो की फुल फॉर्म। फुल फॉर्म का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। रो की फुल फॉर्म आई थी research and analysis wing, research and analysis wing. Next question पूछा गया था कि विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन था इंदिरा कप किस खेल से संबंधित है? तो जो इंदिरा कप है वो हॉकी से रिलेटेड है, ये बताना था। तो आप देख सकते हो किस प्रकार का क्वेश्चन आ रहे हैं एग्जाम्स में, और ये कि ये क्वेश्चन है ना दोबारा रिपीट हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि यही कि यही क्वेश्चन, इनमें से कुछ questions navy S R double A के एग्जाम में आए या फिर एयरफोर्स के एग्जाम में आए, क्योंकि ऐसा देखा गया है कि अभी एम आर के जो शिफ्ट चली हैं सभी, मान लो 23 दिन में जो पेपर आया था उसमें जो क्वेश्चंस आए थे, 2-3 क्वेश्चंस उस दिन के 24 वाली शिफ्ट में भी आपके रिपीट हुए हैं, 25 वाले में भी रिपीट हुए हैं, ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो इनको आप देखना बहुत ज़रूरी होता है आपके लिए, ताकि आपके एग्जाम में एक आधा क्वेश्चन आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नोबेल पुरस्कार कौन से देश की सरकार दे सकती है? तो नोबेल पुरस्कार कौन से देश की सरकार देती है, ये सॉरी दे सकती है, मैं यहाँ पे गलत लिख गया, कौन से सरकार, कौन से देश की सरकार देती है? ये स्वीडन देश की सरकार देती है नोबेल पुरस्कार को, स्वीडन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाईएस्ट रिएक्टिव एलिमेंट पूछा था, पीरियोडिक टेबल में सबसे हाईएस्ट रिएक्टिव एलिमेंट कौन सा है? तो मेरे अकॉर्डिंग इसका आंसर फ्लोरीन ही होना चाहिए, but I am not sure about this question. आप भी कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन शेयर कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा अध्यक्ष पूछा था, तो हाल फिलहाल में जो हमारे लोकसभा अध्यक्ष हैं वो हैं सुमित्रा महाजन, और उपाध्यक्ष कौन है? थुम्बी दुरई। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? तो क्रिकेट की पिच की लंबाई होती है 22 गज, अगर मीटर में बात करें तो 20 मीटर हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन कब हुआ था? कांग्रेस पार्टी का कलकत्ता, पहला कलकत्ता अधिवेशन कब हुआ? तो पहला कलकत्ता अधिवेशन हुआ था अठारह में, जिसके अध्यक्ष थे दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ए माइनस बी की क्यूब पूछा था आपसे, ये एक मैथ्स का क्वेश्चन है, तो अगर आपको फॉर्मूला याद है तो इस क्वेश्चन को आप इजीली हैंडल कर सकते थे। तो इसका जो राइट आंसर है ए माइनस बी की होल क्यूब, इसका क्या आंसर होगा, ए की क्यूब माइनस बी का cube plus three A B square और minus three A square B. इसमें आपको ये देखना कि इसको याद करने की मैं थोड़ी सी आपको आसान भाषा में समझा दूं तो जो ये बी है, बी देख लेना, बी की पावर जहाँ भी आपको ओड मिले ना वहाँ तो बी के आगे माइनस का साइन लगा देना, और जहाँ पे इसकी पावर इवन मिले वहाँ प्लस का साइन लगा देना। अब देख सकते हो आप यहाँ पे बी क्यूब ओड है तो यहाँ माइनस का साइन आया, बी स्क्वायर प्लस है तो या यानी कि बी स्क्वायर है इसके आगे प्लस है क्योंकि ये इवन पावर है। नेक्स्ट जो बी की पावर वन यानी ओड पावर है तो इसके आगे माइनस। ऐसे आप इसको सिंपली याद कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि जजिया कर किसने खत्म किया, जजिया कर किसने बंद किया, किस मुगल बादशाह ने जजिया कर को बंद कर दिया जो कि हिंदुओं पर लगने वाला कर था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर। अकबर ने एक कर बंद कर दिया था पंद्रह सौ चौंसठ में। एक क्वेश्चन आपका ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड था, यहाँ पे कुछ अच्छी तरह से आइडेंटिफाई नहीं हुआ क्वेश्चन। टेन के आगे कुछ दे रखा था, ten thirty three sixty five, four sixty five ऐसे कुछ वैल्यू थी, थ्री फिफ्टीन थी शायद, ऐसे कुछ वैल्यू थी, तो ऐसे कुछ दे रखा था, उसकी वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी थी। ऑप्शंस थे आपके पास चार। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि भारत का सबसे लंबा रेलवे पुल, भारत का सबसे लंबा रेलवे पुल कौन सा है? तो हाल ही में जो भारत का सबसे लंबा रेलवे पुल बना है वो बना है बोगीबील पुल, जो कि 25 दिसंबर 2018 को बना। एशिया का ये दूसरा सबसे बड़ा पुल है रेलवे पुल, और भारत का सबसे लंबा रेलवे पुल है बोगीबील पुल। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओजोन डे कब मनाया जाता है ये पूछा गया था, तो ये 16 सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की आपातकाल कितने प्रकार के होते हैं, ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट हुआ है, हर दिन ये क्वेश्चन पूछा जा रहा था। तो ये तीन प्रकार के होते हैं, तो इनको आप जरूर देखना, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, Navy डब्ल्यू एस आर और एयरफोर्स के एग्जाम के लिए। कुतुब मीनार की ऊंचाई पूछी थी, कुतुब मीनार की ऊंचाई तो होती है तिहत्तर मीटर, तिहत्तर मीटर कुतुब मीनार की ऊंचाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन है, तो मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? बाबर ने स्थापना की थी मुगल साम्राज्य की 1526 ईस्वी में। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच युद्ध हुआ था 1526, आपको मालूम है, पानीपत की प्रथम लड़ाई। नेक्स्ट क्वेश्चन विद्युत धारा से पूछा गया था कि विद्युत धारा यानी इलेक्ट्रिक करंट एक स्केलर क्वांटिटी है या फिर वेक्टर। हिंदी में बात करें तो एक सदिश राशि है या फिर अदिश। तो ये जो विद्युत धारा है, इलेक्ट्रिक करंट है, एक स्केलर क्वांटिटी, हम जानते हैं ये एक स्केलर क्वांटिटी है। हालांकि इसकी दोनों के दोनों डायरेक्शंस भी होती है, मैग्नीट्यूड भी होता है, मैग्नीट्यूड भी है इसकी, डायरेक्शन भी है, बट ये वेक्टर नहीं है, हम जानते हैं ये एक स्केलर क्वांटिटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुर्तगालियों द्वारा गोवा की पहली राजधानी कौन सी बनाई गई? तो जो पुर्तगालियों द्वारा गोवा की पहली राजधानी बनाई गई थी वो मेरे अकॉर्डिंग पणजी बनाई गई थी। आप भी इसका राइट आंसर सजेस्ट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेलीग्राम, जो टेलीग्राम नहीं टेलीग्राफ के आविष्कारक पूछा था, टेलीग्राफ की का आविष्कार किसने किया? जो टेलीग्राफ का आविष्कार किया था सैमुअल मोर्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था सऊदी अरब की मुद्रा, तो सऊदी अरब की मुद्रा जो है वो है रियाल, और सऊदी अरब की राजधानी है रियाद। रियाद इसकी राजधानी है, रियाल इसकी मुद्रा है, Saudi riyal. Next question Ranji trophy से पूछा था, रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो रणजी ट्रॉफी है क्रिकेट से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था सबसे अधिक शाखाओं वाला बैंक कौन सा है? तो ये है SBI, State Bank of India सबसे अधिक शाखाओं वाला बैंक है हाल ही में। नेक्स्ट क्वेश्चन है नील नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है? तो नील नदी का उद्गम हुआ था मिस्र से। नील नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है? मिस्र से हुआ है। मिस्र एक देश है जिसकी राजधानी काहिरा है। इसको याद करने की मैंने आपको ट्रिक बताई थी अनअकैडमी पर, मिस, मिस्र की राजधानी काहिरा यानी कि मिस्र का हीरा, मिस्र का हीरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा पक्षी, कौन सा पक्षी तीन राज्यों का राजकीय पक्षी है? तो ये क्वेश्चन पूछा था, इसका मैं अभी कंफर्म नहीं हूँ, मुझे कंफ्यूज, कंफ्यूजन है इस क्वेश्चन के बारे में, आप इसका राइट आंसर सजेस्ट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि आवेग या फिर संवेग, शायद तो आवेग के बारे में पूछा होगा या फिर संवेग के बारे में पूछा होगा, यानी इंग्लिश में बात करें तो इम्पल्स या फिर मोमेंटम, इनकी एसआई यूनिट पूछी थी। तो इम्पल्स की एसआई यूनिट होती है न्यूटन सेकेंड, और जो मोमेंटम होती है उसकी एसआई यूनिट होती है kilogram metre per second. Next question एक मैथमेटिक्स से क्वेश्चन था, सिंप्लीफिकेशन थी इसकी, ये सोल्व करना था हमें। तो इसको हम सिंपली कैसे सोल्व कर सकते हैं, हम करेंगे x multiply x square plus one, फिर कर देंगे minus one multiply x square plus one, उसको सोल्व कर देंगे, फिर जो हमारा राइट आंसर आ जाएगा वो हम मैच कर लेंगे, कौन से ऑप्शन उससे मैच कर रहे हैं, तो ऐसे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, एक मूलधन, मूलधन दिया था, दर दी थी और समय दी थी, तो मिश्रधन निकालना था। ये क्वेश्चन था आपका सिंपल इंटरेस्ट से। तो मूलधन कितना दिया था, साढ़े तेरह सौ, दर थी पाँच प्रतिशत और समय दिया था दो वर्ष, तो मिश्रधन निकालना था। तो ये सिंपल सा फॉर्मूला था, पहले तो हम साधारण ब्याज निकाल लेंगे इसका, फिर मिश्रधन निकाल लेंगे। साधारण ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, तेरह सौ पचास मूलधन मल्टीप्लाई दर, दर कितनी पाँच परसेंट, मल्टीप्लाई में समय दो और बाय में हंड्रेड। ये आप सोल्व करोगे तो आपका ब्याज निकल आएगा, साधारण ब्याज निकल आएगा, फिर आपको मूलधन में उसे ऐड कर देना तो आपका मिश्रधन निकल आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, करंट अफेयर्स से एक क्वेश्चन पूछे गए थे कि सुखोई विमान का संबंध किससे, सुखोई, सुखोई विमान से संबंधित कुछ क्वेश्चन आया था। एक महिला फुटबॉल से संबंधित कुछ क्वेश्चन आया था। हालांकि क्वेश्चन को पूरी तरह जस्टिफाई नहीं किया गया स्टूडेंट्स द्वारा, अगर आपको पता है तो आप जस्टिफाई कर सकते हो कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क में हड्डियों की संख्या पूछी थी, तो मनुष्य के मस्तिष्क में कुल कितनी हड्डियां होती हैं, वो होती हैं अट्ठाईस हड्डियां। मनुष्य के मस्तिष्क में अट्ठाईस हड्डियां होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था एरिया ऑफ ट्रायंगल से, ट्रायंगल का एरिया से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन था मैथ्स में नाव से रिलेटेड, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधा अधूरा नाटक के लेखक कौन है? आधा अधूरा नाटक के लेखक पूछा था, तो इसके जो हैं लेखक वो हैं मोहन राकेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है ये पूछा था, तो जो भाखड़ा नांगल बांध है वो सतलुज नदी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि उष्मा यानी कि हीट की एसआई यूनिट क्या है, तो हीट की एसआई यूनिट आपको पता है जूल है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था एक गद और पद किस वेद में है, तो जो गद और पद दोनों किस वेद में है? यजुर्वेद में। और जो संगीत से रिलेटेड वेद वो कौन सा है? वो है सामवेद। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का नृत्य पूछा था, राजस्थान का एक नृत्य आया था घूमर। घूमर ये क्वेश्चन आया था कि राजस्थान का नृत्य कौन सा है, या फिर ऐसे पूछा होगा कि घूमर किस राज्य का नृत्य है, लोक नृत्य है। Next question, first Commonwealth game कहाँ हुए ये क्वेश्चन पूछा था, तो फर्स्ट कॉमनवेल्थ गेम हुए थे 1930 में हैमिल्टन में, हैमिल्टन कनाडा में एक शहर है, वहाँ पे फर्स्ट कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन एक पूछा गया था कि जो योयो, योयो आपको पता है एक टॉय है, कौन सा टॉय, जिसे जैसे इस टाइप का एक गोल गोल टॉय होता है और इस पे ये ऐसे ऐसे कुछ धागा वगैरह है लिपटा होता है, फिर हम क्या करते हैं, हम हाथ में पकड़ के उसे फिरकी की तरह घुमाते हैं ना, वो होता है योयो। आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो आप सिंपली गूगल पे सर्च करके देख लेना, उसकी इमेजेस आपको मिल जाएंगी। तो जो योयो टॉय है पूछा था कि ये सबसे पहले किस देश ने बनाया था, तो इसको सबसे पहले चीन ने बनाया था, चाइना ने बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम और मेघालय की राजधानी सबसे पहले क्या थी? तो असम और मेघालय की संयुक्त राजधानी पूछी थी कि सबसे पहले इनकी संयुक्त राजधानी क्या थी। हालांकि मैं इसमें थोड़ा कन्फ्यूजन में हूँ, आप बताना अगर आपको इसका आंसर पता है तो। मैं बता देता हूँ इसका आंसर, मुझे जहाँ तक लग रहा है, मुझे तो इसका आंसर लग रहा है शिलोंग, आई थिंक शिलोंग इसका आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि ऐसा केंद्र शासित प्रदेश जो दो राज्यों की राजधानी है, तो आप जानते हो जो चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ दो राज्यों की राजधानी है, किसकी? हरियाणा और पंजाब की। हरियाणा और पंजाब दो राज्यों की राजधानी चंडीगढ़ है, इसका राइट आंसर चंडीगढ़ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था एक वाट किसके बराबर है, तो एक वाट जूल पर सेकंड के बराबर है। पूछा था कि पावर, पावर की यूनिट होती है वाट, तो एक वाट किसके बराबर होगा, ऑप्शंस दिए थे आपके पास फिर, तो एक वाट जूल पर सेकंड के बराबर होगा। तो फ्रेंड्स टोटल ये 80 से प्लस क्वेश्चन है, 80 प्लस क्वेश्चन है आपके। तो अभी बस इतने करते हैं, नेक्स्ट पार्ट में आपको मैं और कराने वाला हूँ। नेक्स्ट पार्ट बहुत ही जल्द आपको मिल जाएगा, 2-3 घंटे के अंदर मिल जाएगा। अगर आप वीडियो को लेट देख रहे हो तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक करना, आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर सिंपली आप प्लेलिस्ट विजिट कीजिए चैनल की, वहाँ पर आपको पूरा Navy MR के रिव्यूज़ की प्लेलिस्ट मिलेगी, उसमें आप चेक कर लेना, सेकंड पार्ट वहाँ से देख लेना, क्योंकि जो वीडियो है काफ़ी लंबी हो गई है, तो इसलिए हम नेक्स्ट पार्ट बनाएंगे इसका। अगर चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जब भी नेक्स्ट पार्ट आए तो आपको उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।